जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, बावा सहाभ ने हमारे समिधान लिखा और उसमें सभी को समाना आधिकार दिया और उसमें नारियों को भी पीछे नहीं छोड़ा, तो इस गीद की मात्यम से मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ कि समिधान से पहले नारियों के क्या हालत थी नारी बचाई नरक से अर्मान थे अंबेडगर शोशितों के वास ते वरदान थे अंबेडगर इस भारत देश की शान थे अंबेडगर सच पूछिये तो नारियों के भगवान थे अंबेडगर भीमराब समिधान न लिखते देश की हालत क्या होती अपने दुखडे को ले करके हर बैना और मा रोती बाबा अगर समिधान न लिखते देश की हालत क्या होती अपने दुखडे को ले करके हर बैना और मा रोती नारी को संबा न मिलता दासी बन कर रह जाती तन परवस्त्र नहीं होती पत्थर की मूरत कहलाती बात न उसकी कोई सुनता जीवन अपना वो खोती अपने दुखडे को ले करके हर बैना और मा रोती पैर की जूती होती नारी पहन के फेक दिया जाता समझ खिलोना जब नारी को खेल के तूड दिया जाता नीच कहा जाता नारी को पशों में गिनती होती अपने दुखडे को ले करके हर बैना और मा रोती दोली उठती जब बैना की ठाकुर जी के घर जाती अपने आबुरू और इच्चत को बन के मूख वो लुटवाती डोली उठती जब बैना की ठाकुर जी के घर जाती अपने आबुरू और इच्चत को बन के मूख वो लुटवाती बदनामी का लेकर बोजा सारा जीवन वो ढोती अपने दुखडे को लेकर के हर बैना और मारोती बनना पाती दिप्ति कलेकर सबने मिट्टी हो जाते पढ़ने का मौका नहीं मिलता अरमा सारे दब जाते बनना पाती दिप्ति कलेकर सबने मिट्टी हो जाते पढ़ने का मौका नहीं मिलता अर्मा सारे दब जाते नारी शक्ती ना कैलाती ऐसे वो जीवन जीती अपने दुखडे को ले करके हर बैना और मा रोती देख दुखडशा ये नारी की बाबा मन करुणा लाए दिलवा करके हक नारी को जीवन में खुशियां लाए देख दुखडशा ये नारी की बाबा मन करुणा लाए दिलवा करके हक नारी को जीवन में खुशियां लाए सूरज राही मिलके जलाए भीव की वो पावन ज्योती अपने दुखडे को ले करके हर बैना और मा रोती हर बैना और मा रोती हर बैना और मा रोती